ओ नमस्युवाय परनाव आज मैं आपको एक रक्षा का मंत्र बता रहा हूं शुरक्षा के लिए इस मंत्र से आप खुद भी फाइदा ले सकते हैं और दुसरों की भी आप शुरक्षा कर सकते हैं तो ये मंत्र शुरक्षा के लिए हैं आप इसको एक तरीकी से जैसे मंत्र को शितो किया जाता है ने साधना के जरिए वैसे ही इस मंत्र को आप को शित्ध करना पड़ेगा उसके बाद में यह मंत्र आपका है जो कारकर होगा कारे करेगा और इससे आप गुद्ध की भी सुरुक्षा होगी आप किसी और की भी करना चायए तो इसकी भी हो जाएगी आप इससे कोई धागा करके भी बान सकते तो भी अगर किसी के पास कोई रोग है कोई बच्चा है बुड़ा है जो कोई भी है तो उसकी आप सुरुख से आसानी से कर सकते हैं और आप इसको सिद्ध करना आपको सबसे पहले है कि आप इसको किसी भी घरनकाल में है तो घरनकाल होता है जो साल में लगबग चार-पास बार तो घरन आते ही आते हैं दिपावली बगेरा साल में एक बार आती है लेकिन गरंट का समय है वो तो चार पास बारा था ही है तो आप गरंट का लगा कोई भी समय देखियेगा उश में आप इस मंत्रा का अच्छे सी तैयारी के साथ में सिद्ध केजीयेगा गरण काल में शिद्ध करने का तरीका वो ही है कि दसजार जब किये जाते हैं उसमें आपको क्या करना है कि गरण शुरू होने से पहले शुरू करना है पूरा गरण है जो आपकी साधना में निकलना चाहिए और कभी गरण का मतलब ही होता है कि कभी आदे गंडे का भी होता है कभी दो गंडे का भी होता है हो सकता है कि गंडे बर आदे गंडे का है तो आप आदे गंडे में तो दसजार जब नहीं कर सकते तो आपको समय पहले निचित करना है कि आप एक माला अरकर जब करते हैं तो कितना समय लगता है फिर उस गरनकाल के समय को आदा पहले देना, आदा बाद में देना, वीच वाला समय गरनकाल का लेना है, इस परकार से करना है, तो सादना में कापी आपको फाइदा मिलेगा, सादना इस सिद्ध भी हो जाएगी, यह मंत्र है जो बिलकुल इस्लामिक तंत्र के आधार पर है, लेकिन इसका जो मिसरान है, जो शाबर मंत्र होता है, शाबर मंत्र का यह मिसरान है, तो आपको इस परकार से, इसका जो मैं स्क्रीन पर दे रहा हूँ, आप उसको इस परकार से आराम से लिखीगा, और लिखने के बाद याद कीजिएगा, याद हो जाएगा, पांच-दस म हो चब करना शुरू करना है ताकि आप बैबी जमें पूलेंगे नहीं मत्रा मंत्रा के अक्ष्रों में कुछिघर बढ़ता हो सकते इसमें आप को क्या करना है कि आप इसको शिद्र करने के बाद में जिसका भी करियोग कर रहे हैं तो उसको दागा बादना जाते हैं तो उससमें आप कांट लगाने एक धागा ले ना उसमें सात् ettव गाटे लगानी और साते समें इक बार मंत्र पड़ते रहे हैं रोजना आपकी माला मैसी दोने के बाद में कमशे कम 10-15 मनिट दे के एक माला इसका जप रोजा ना कीजिएगा ये कापी काम किसी ही ठीक है फिर वो गाट वाला धागा है तो वो तो आपको उसको जिसका रक्षा करना है उसके बान दीजिएगा कोई बच्चा है बुड़ा जो कोई भी है किसी के कोई भी नजर टान जादू टोना चो कोई भी है उसके उसको शुरुक्षा हो जाएगी तो इस परकार का है इससे सर्वत्र शुरुक्षा रहती है आपको ये बंतर करना है स्क्रिंग पर आपको मिल गया तो आज के वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगे लाइक से और स